आज हम सीखेंगे Creative Writing. जब आप खुद से सोचकर किसी चीज़ के बारे में लिखते हैं तो उसे Creative Writing कहते हैं। तो आज Creative Writing में हम लिखेंगे My Toy के बारे में। My Toy यानी मेरा खिलौना। My Toy, जैसा कि इस तस्वीर में, पिक्चर में आप देख सकते हैं, ये क्या है? ये एक स्टफ्ड बेयर। इस तरह के खिलौनों को स्टफ्ड टॉयज कहते हैं। इनमें रुई वगैरह भरी होती है, यानी कॉटन होती है, और इस तरह के टॉय को अक्सर टेडी बेयर कहते हैं। इसी तरह से ये है टॉय कार और ये है डॉल्स। तो आप अपने टॉय के बारे में लिखने के लिए बता सकते हैं नेम यानी उसका नाम, जैसे कि बेयर, कार या टॉय, माफ़ कीजिएगा डॉल। और अगर आपने डॉल का कोई नाम रखा हो तो वो भी आप बता सकते हैं। फिर आप उसके मटेरियल के बारे में बता सकते हैं, किस चीज़ से वो बना है, जैसा कि ये टेडी बेयर और ये वाली जो डॉल है ये दोनों स्टफ्ड हैं, जबकि ये दूसरी डॉल जो है ये प्लास्टिक की है और ये कार जो है ये मेटल की है। फिर आप बता सकते हैं हु गिफ्टेड इट, यानी ये टॉय आपको किसने गिफ्ट में दिया था, तोहफे में दिया था। और ये बता सकते हैं कि हाउ मैनी, यानी आपके पास ये कितने हैं, वन, टू या मैनी, बहुत से। इसी तरह आप बता सकते हैं केयर के बारे में, यानी आप कैसे अपने टॉय का ख्याल रखते हैं, जैसे कि आप उसे साफ़ सुथरा रखते हैं या आप उसको कबर्ड में रखते हैं ताकि वो ख़राब ना हो या गुम ना जाए। फिर आप उसके कलर के बारे में भी बता सकते हैं। तो इस तरह से हम My Toy के बारे में लिख सकते हैं, Creative Writing कर सकते हैं। तो चलें अब हम इनमें से इस टॉय कार को पिक कर रहे हैं, यानी इसके बारे में अब हम लिखेंगे। तो पहले आप नाम बताएंगे, यानी ये क्या चीज़ है, ये कौन सा टॉय है। तो आप ये कह सकते हैं कि I have a toy car, कि मेरे पास एक टॉय कार है। पहला लेटर जो है वो कैपिटल लिखते हैं सेंटेंस का, लाइन वन से लाइन थ्री तक स्ट्रेट लाइन।
माफ़ कीजिएगा, एक मरतबा फिर देखते हैं। लाइन वन से लाइन थ्री तक इस तरह से स्ट्रेट लाइन आई लिखने के लिए, और फिर ये है कैपिटल I, इस पर लाइन वन पर यहाँ पर एक छोटा सा इस तरह से आपने ये डैश सा लगाना है। इसी तरह एक छोटा सा डैश इस लाइन के नीचे, ये हो गया कैपिटल आई। आई के बाद लिखेंगे हैव, इसके लिए सबसे पहले लेटर एच, बाकी के लेटर्स सब स्मॉल में लिखेंगे। स्मॉल एच लिखने के लिए इस तरह से स्ट्रेट लाइन, लाइन वन से थ्री के बीच में, और फिर लाइन टू पर लाकर थोड़ा सा राउंड, इस लाइन से थोड़ा नीचे से यहाँ स्टार्ट करते हुए यहाँ से राउंड, और फिर आपने इसको यहाँ से लेकर जाना है लाइन थ्री तक। स्मॉल एच के बाद लेटर ए, इसके लिए एक सर्कल सा बनाना है लाइन टू और थ्री के बीच में, और फिर स्ट्रेट लाइन। लेटर वी के लिए इस तरह से दो स्लांट या टेढ़ी सी लाइंस होती हैं, आपने भी इसी तरह से लिखना है। फिर लेटर ई के लिए एक स्ट्रेट लाइन, फिर यहाँ से हाफ सर्कल, ये हो गया E H A V E have, I have a, अ के लिए इस तरह से लेटर ए लाइन टू से थ्री के बीच में। फिर टॉय लिखने के लिए लाइन वन से थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करेंगे और यहाँ हमने बनानी है इस तरह से स्ट्रेट लाइन लाइन थ्री तक, थोड़ा सा राउंड, फिर इसको क्रॉस करना है यहाँ पर टी के बाद ओ और फिर वाई, इस तरह से आपने भी लिखना है I have a toy, और यहाँ पर आ जाएगा कार सी लिखने के लिए इस तरह से, माफ़ कीजिएगा स्मॉल सी लिखना है तो उसके लिए लाइन टू से थ्री के बीच में इस तरह से आधा सा सर्कल सी और फिर ए और आर, ये हो गया car. I have a toy car और फिर फुल स्टॉप, ये सेंटेंस कंप्लीट हो गया है। I have a toy car यानी मेरे पास एक टॉय कार है। अब इसके बाद हम इसका मटेरियल बना सकते हैं, ये किस तरह की चीज़ से बनी है, प्लास्टिक या मेटल, लोहा वगैरह जो होता है उसे मेटल कहते हैं। तो इसके लिए हम लिख सकते हैं कि it is made of metal, यानी ये मेटल की बनी है। तो पहला जो इसका लेटर है सेंटेंस का वो क्या होगा, कैपिटल, और वो है कैपिटल I, तो उसके लिए स्ट्रेट लाइन लाइन वन से थ्री तक, और फिर इस तरह से इसके ऊपर एक छोटा सा डैश और नीचे भी एक डैश, तो ये हो गया कैपिटल I. और टी लिखने के लिए लाइन वन से थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट करना है और स्ट्रेट लाइन नीचे तक यहाँ से राउंड, और इसको क्रॉस करना है I T it, और इसके बाद आ रहा है इज, तो उसके लिए स्मॉल आई और फिर एस, it is मेड लिखने के लिए पहले लेटर एम स्मॉल में सारे लेटर्स लिखने हैं, सिर्फ पहला लेटर जो है वो कैपिटल होगा और जो नाम है वो भी कैपिटल से शुरू होते हैं। मेड लिखने के लिए एम ए फिर डी और फिर आखिर में E, M A D E made. It is made of. Of लिखने के लिए लाइन टू से थ्री के बीच में ओ और फिर letter F, O F of. It is made of metal. Metal लिखने के लिए पहले स्मॉल एम फिर लेटर ई, इसके बाद टी लिखना है मेटल लिखने के लिए और फिर लेटर ए और आखिर में लेटर एल और फिर full stop. It is made of metal, यानी ये मेटल की बनी हुई है। अब बता सकते हैं हु गिफ्टेड इट, इस ये आपको किसने तोहफे में दी। तो फादर यानी अब्बू, मदर यानी अम्मी, जिसने भी आपको गिफ्ट दिया हो उनका नाम आप इस सेंटेंस में बता सकते हैं। जैसे कि आप शुरू कर सकते हैं माय से, माय और फिर फादर, मदर या जो भी आपके ग्रैंडफादर यानी दादा या दादी, माफ़ कीजिएगा ग्रैंडफादर जैसे दादा या नाना या फिर दादी या नानी में से अगर किसी ने दिया तो ग्रैंडमदर लिखेंगे। तो इस तरह से हम ये सेंटेंस लिखेंगे। पहले हम यहाँ लिखते हैं फॉर एग्जांपल फादर के लिए, तो सबसे पहले लिखेंगे माय, उसके लिए कैपिटल एम, लाइन वन से थ्री तक स्ट्रेट लाइन, फिर एक स्लांट लाइन लाइन थ्री तक, इसी तरह से एक स्लांट लाइन वापस लाइन वन तक और फिर एक स्ट्रेट लाइन कैपिटल एम, क्योंकि ये नया सेंटेंस है। फुल स्टॉप के बाद अब एक न्यू सेंटेंस आ रहा है तो इसका पहला लेटर होगा कैपिटल। कैपिटल एम के बाद बाकी लेटर्स जो हैं वो हम स्मॉल में लिखेंगे। माई लिखने के लिए एम के बाद आता है वाई, तो माई और एम वाई माई, इसके बाद माई। अब यहाँ अब आपकी मर्जी है आपको आपने किसका नाम लिखना है। मैं यहाँ फादर लिख रही हूँ। फादर के लिए यहाँ पहले लेटर एफ, फिर ए, आपने भी इसी तरह से लिखना है, और फिर टी, एच, फिर ई और आखिर में आर। ये हो गया F A T H E R father, my father. और फिर लिखेंगे gifted, G I F T E D, my father gifted it, I T it, और फिर आएगा टू टी ओ टू, पहले टी फिर ओ, ये हो गया to. My father gifted it to me, M E me, और फिर फुल स्टॉप। ये सेंटेंस कंप्लीट हो गया। My father gifted it to me, मेरे अब्बू ने ये मुझे तोहफे में दी थी। और अगर आपकी अम्मी ने गिफ्ट दी थी तो फिर आप फादर की जगह यहाँ M O T H E R mother भी लिख सकते हैं। और अगर आपकी दादी या नानी ने गिफ्ट दी थी तो आप ग्रैंड मदर लिख सकते हैं। और अगर आपके दादा या नाना ने गिफ्ट दी थी तो आप लिख सकते हैं ग्रैंडफादर। यहाँ फादर की जगह पर तो सेंटेंस हो जाएगा कि my grandfather gifted it to me. अब हम कलर का बताते हैं, तो हम यहाँ ब्लू लिखेंगे, लेकिन आप जब लिखेंगे तो आप की कार का जो भी कलर हो वो आप लिख सकते हैं, जैसे कि रेड, येलो वगैरह। तो इसके लिए आप लिख सकते हैं कि इट्स कलर इज़ ब्लू, यानी इसका कलर जो है वो ब्लू है, नीला है। इट्स लिखने के लिए सबसे पहले लाइन वन से लाइन थ्री तक एक स्ट्रेट लाइन और फिर यहाँ एक डैश और इसके नीचे भी एक डैश, ये कैपिटल I हमने लिखा है। आई के बाद आएगा स्मॉल टी, बाकी लेटर्स जो हैं वो स्मॉल होंगे क्योंकि पहला लेटर जो है वो कैपिटल होता है, उसके बाद स्मॉल लेटर्स आते हैं एक सेंटेंस में। तो इट्स लिखने के लिए यहाँ से आप इसको थोड़ा सा राउंड करेंगे टी के लिए और फिर क्रॉस करेंगे। इट्स के साथ यहाँ पर आएगा small S, I T S its यानी इसका, और फिर कलर लिखने के लिए C O L O U R colour, its colour is I S is blue. और आप यहाँ कोई सा भी कलर लिख सकते हैं जो आपकी कार का हो या कोई भी टॉय आप उसके बारे में लिख रहे हो तो कलर आप उसी तरह से बताएंगे जो आपके टॉय का है। तो ब्लू लिखने के लिए बी एल फिर यू और आखिर में E, its colour is blue और full stop. Its colour is blue यानी इसका रंग ब्लू है या नीला है। चलें अब आखिर में बता देते हैं how many यानी कितनी कार्स हैं आपके पास। तो जितनी भी कार्स हों आपके पास आप उसका नंबर यहाँ बताएंगे। फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर अगर आपके पास थ्री कार्स हैं तो आप लिख सकते हैं I have three cars तो सबसे पहले आई कैपिटल में लिखना है, वो लाइन वन से थ्री तक स्ट्रेट लाइन इसको यहाँ इस तरह से हमने डैश लगा के कंप्लीट करना है। आई के बाद हैव आएगा आई कैपिटल में बाकी लेटर्स आएंगे स्मॉल में। तो यहाँ पर हमने एच लिखना है सबसे पहले, उसके बाद A V E have I have three cars तो थ्री लिखने के लिए पहले टी फिर H R double E three cars C A R S और फिर full stop I have three cars यानी मेरे पास तीन कार्स हैं। I have three cars और फिर यहाँ आप इस बॉक्स में कार की पिक्चर बनाकर उसको कलर भी कर सकते हैं। तो अब आप My Toy के बारे में लिखना सीखने के लिए इस वीडियो को दोबारा देखें और इसके साथ साथ लिखने की कोशिश करें।